नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aim of learning में। आज की वीडियो का टॉपिक है सुभाषितानि। सुभाषितानि का अर्थ होता है बच्चों सुंदर उक्तियाँ, यानी सुंदर वचन। यह आपका कक्षा नौ की Hindi की अनिवार्य संस्कृत से लिया गया पाठ है। चलिए मैं इस पाठ का आपको Hindi अनुवाद बताती हूँ। तो यहाँ पर है वरमेको गुणी पुत्रो न च मूर्ख शतैरपि एकेश चंद्र स्तमो हंति न च तारागणरपि। ये आपका श्लोक है, इसमें कठिन शब्द है बच्चों। वरमेको माने वरम माने क्या होता है? श्रेष्ठ, एक, ठीक है, गुणी पुत्र नहीं मूर्ख शतैरपि। मूर्ख शतैरपि माने मूर्ख माने होता है बुद्धू, शतैरपि माने सैकड़ों, ठीक। आगे है एकेश चंद्र स्तमो, ठीक है, एक चंद्रमा, यहाँ पर तमो का अर्थ, तम का अर्थ है अंधकार, हंति माने मिटाता है यानी नष्ट करना। तारागण रपि का क्या अर्थ होता है? तारों का समूह, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ में आपको लिखना होता है कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के Hindi के संस्कृत खंड के सुभाषितानि नामक पाठ से अवतरित है, यानी कि लिया गया है। सभी श्लोकों में आपका संदर्भ एक जैसा रहता है, ठीक है। आगे इसका आता है Hindi अनुवाद। तो Hindi अनुवाद है वरमेको गुणी पुत्रो न च मूर्ख शतैरपि, यानी कि एक गुणवान पुत्र सैकड़ों मूर्ख पुत्रों से भी श्रेष्ठ होता है। एकेश चंद्र स्तमो हंति न च तारा गणैरपि, यानी कि क्योंकि असंख्य तारों और चंद्रमा में अकेला जो है वह चंद्रमा ही अंधकार को नष्ट कर देता है, हंति माने नष्ट कर देता है, जबकि असंख्य तारों का समूह उस अंधकार को नष्ट नहीं कर पाता है। दूसरा श्लोक है आपका ये वाला, मनीषिणः सन्ति न त हितैषिणः, हितैषिणः सन्ति न त मनीषिणः। यानी कि मनीषी यहाँ पर किसको कहा गया है? विद्वान लोगों को। जो विद्वान होते हैं वह भलाई चाहने वाले, हितैषिणी यानी भलाई चाहने वाले नहीं हैं, और जो हितैषिणी यानी भलाई चाहने वाले हैं वह मनीषिणी यानी कि विद्वान नहीं है। सुहृदश्च विद्वान अपि दुर्लभो नृणाम यशोधम स्वादुहितम च दुर्लभम। यहाँ पर जो विद्वान भी हों और भलाई चाहने वाले भी हों, ऐसा पुरुष मनुष्यों में मिलना उसी दुर्लभ माने कठिन, दुर्लभता से मिलना, ठीक है, कठिनता से मिलना। तो ऐसा मनुष्य उसी प्रकार से मिलना कठिन है जैसे जिस प्रकार औषधियों में स्वादिष्ट और हितकारी दवाई मिलना दुर्लभ है। ठीक है बच्चों।
चलिए अगला श्लोक देखते हैं। चक्षुषा मंचा वाचा करुणा च चतुर्विधम प्रसादयति या लोकम तम लोको नु प्रसीदति। यहाँ पर चक्षुषा माने नेत्रों से, मनसा मन से, वाचा वाणी से, कर्मणा कर्म से, इन चारों प्रकार से, इन चारों विधाओं से, ठीक है। प्रसादयति या लोके, प्रसादयति माने प्रसन्न करना, ठीक है, इस लोक को, यानी इन चारों विधाओं से इस संसार को जो प्रसन्न करता है, तलोको नु प्रसीदति, यह संसार उसे भी प्रसन्न रखता है, ठीक है। अगला है अक्रोधेन जयेत क्रोधम साधुम साधुना जयेत। क्रोध को अक्रोध से अर्थात शांति से जीतना चाहिए। यहाँ पर क्रोध जयेत क्रोधम, यानी कि क्रोध को अक्रोध यानी शांति से जीतना चाहिए। असाधु जयेत साधु, यानी कि दुर्जनों को सज्जनता से जीतना चाहिए। असाधु यहाँ पर दुर्जन दुष्ट लोगों को कहा गया है और साधु ना माने सज्जन लोगों को, ठीक है। जयेत कर्दयम दानेन, यानी कि कंजूस व्यक्ति को दान से जीतना चाहिए। कर्दयम माने होता है कंजूस, कंजूस को दान से जीतना चाहिए। जयेत सत्येन चानरतम, और झूठ को सत्य से जीतना चाहिए, ठीक। चलिए अगला है बच्चों, अकृत्वा परसंताप गत्वा खल मंदिरम अनुगद्य संताम मार्ग यत स्वल्पमपि तद बहु। यहाँ पर Hindi अनुवाद है बच्चों कि दूसरों को दुखी ना करके, दुष्ट के घर ना जाके, सज्जनों के मार्ग का उल्लंघन न करके जो भी थोड़ा बहुत मिल जाता है वह पर्याप्त है। तद वधु माने वह पर्याप्त है। चलिए अगला है बच्चों, सत्य आधार तपस्य तैलम दयावर्ते है क्षमा शिखा अंधकारे प्रविष्ट वये दीपो यत्नेन वार्तया। यहाँ पर कहा गया है कि सत्य जिसका आधार है, ठीक, और तपस्य तैलम तपस्या जिसका तेल है, दयावर्ते दया जिसकी वाती है, और क्षमा जिसकी शिखा, शिखा माने है लौ, क्षमा जिसकी लौ है। अंधकारे प्रविष्ट वये अंधकार में प्रवेश करते समय दीपो यत्नेन वार्तयाम, इस प्रकार के दीपक को प्रयत्न पूर्वक जलाना चाहिए। अगला है त्यज दुर्जन संसर्गः भज साधु समागम, यानी दुर्जनों की या दुष्टों की साथ को त्याग देना चाहिए और साधु यानी सज्जनों के से समागम यानी मेल मिलाप करना चाहिए। कुरु पुण्य महोरात्रम स्मर नित्यम नित्यताम। दिन रात पुण्य कर्म करो तथा सदैव ही ईश्वर का स्मरण करो। नेक्स्ट है मनसी वचसी कार्ये पुण्य पीयूष पूर्णः। यहाँ पर कहा गया है मन वचन और शरीर से पुण्य रूपी अमृत के भरे हुए, पुण्य पीयूष पूर्णा पुण्य रूपी अमृत के भरे हुए, स्त्रीभुवन मुपकार श्रेणभिः प्रीणयन्तः। मन वचन शरीर में पुण्य रूपी अमृत के भरे हुए उपकारों के द्वारा तीनों लोगों को आनंदित करने वाला, त्रिभुवन यानी तीनों लोगों को आनंदित करने वाला, परगुण पर मागुण पार्वती कृत्य नित्यम निज जहदी विकसंतः संति संतः कियन्ते। इसका अर्थ है बच्चों कि मन वचन तथा शरीर से पुण्य रूपी अमृत के भरे हुए उपकारों के द्वारा तीनों लोगों को आनंदित करने वाले, दूसरों के परमाणु जैसे छोटे गुणों को भी पर्वत के समान समझ करके नित्य ही अपने हृदय से सदा प्रसन्न रहने वाले सज्जन व्यक्ति इस संसार में बहुत कम हैं। कियंत माने कितने हैं, अर्थात बहुत ही कम हैं। तो बच्चों इसी के साथ आपका यह चैप्टर सुभाषितानि समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया हो। जाते जाते मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। Thanks for watching. मैं मिलूंगी आपसे अपनी किसी और वीडियो में। Thank you.